हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से Atul study सेंटर में स्वागत है। जैसे कि आप सब देख रहे हैं महादेवी वर्मा का जीवन परिचय कितनी बार पूछा है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। 2011, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20 देख सकते हैं। तो मतलब लाइन लग गया है, तो लाइन में किस भी आ सकता है। तो इसमें क्या है, मिस नहीं करके जाना है। जीवन परिचय बताऊंगा और रचनाएं बताऊंगा और बहुत छोटे में बताना चाहता हूँ। और एक चीज़ जैसे बहुत लोग को नहीं याद होता तो वो थोड़ा याद कर ले, और जो मैं बताने जा रहा हूँ अभी वही अगर याद करके जाते हैं तो चक्कर हो जाता है। और बात बता दूं, मैं क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की हर एक सब्जेक्ट की बहुत ही तेज़ी के साथ तैयारी करा रहा हूँ। यदि आप चैनल पर फर्स्ट विजिट किए हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो देखिए, जो क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की है सभी सब्जेक्ट बेहतरीन तरीके से चल रहा है, और आप क्लासेस सही समय से ले लिया करो। कई क्लासेस आप सब छोड़ देते हो और लाइव प्रोसेस मैं करने वाला हूँ जल्द ही ना। कब हो जाता है ये मुझे पता नहीं है कब हो जाएगा शुरू, तो होने वाला है, बट इतना जान लो। तो mahadevi Verma very very important इतना है। जीवन परिचय, रचनाएं, नाम क्या है इनका? महादेवी, महादेवी वर्मा का नाम महादेवी ही होगा। तो जन्म इनका कहाँ कब हुआ था? 1907 में। कब हुआ था? 1907 में हुआ था। जन्म स्थान फर्रुखाबाद। माता का नाम श्रीमती हेमरानी, हेमरानी है ना, इनके माता का क्या नाम होगा? श्रीमती हेमरानी। और इनके पिता का नाम है श्री गोविंद सहाय वर्मा। और इनकी जो प्रारंभिक शिक्षा है वो इंदौर में शुरू हुआ और उच्च शिक्षा प्रयाग में की है। और कृतियाँ इनकी जो है रश्मि, निहार, नीरजा। और इनका मृत्यु जो है 11 सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी में हो गया। यानी कि आप जोड़ सकते हैं 80 साल में इनका मृत्यु हो गया। अगर 1907 याद है, 1907 याद कर लोगे ना तो यहाँ पर जीरो और नीचे लगा देना, उन्नीस सौ सत्तासी हो जाएगा। ऐसे याद करते थे हम सब और ऐसे याद करो आप सब। क्लियर? जीरो नीचे है, उसके नीचे भी जीरो लगा दोगे सत्तासी हो जाएगा, तो वही समझ लेना मृत्यु है। 11 सितंबर फैक्ट नहीं याद है तो मत लिखिएगा, वो चलेगा। लेकिन अगर 11 सितंबर याद है तो लिख देना ना, अगर नहीं याद है तो मत लिखना, उन्नीस सौ सत्तासी लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक, अब चलिए इनके जीवन परिचय के बारे में चलते। ये भी वही जीवन परिचय, बट ये चीज़ मुख्य है। अब इसके बाद आप बना के खुद लिख सकते हो। इनकी कृतियाँ जो हैं जरूरी है, निहार, रश्मि, नीरजा। चलिए अब देखते हैं जीवन परिचय। जीवन परिचय में क्या है, हिंदी साहित्य में आधुनिक मीरा के नाम से प्रसिद्ध है। इन, इनको कि, कि, कौन से नाम से जाना जाता है? मीरा के नाम से जाना जाता है। कवित्री एवं लेखिका महादेवी वर्मा का जन्म, देखिए हिंदी साहित्य में आधुनिक मीरा के नाम से प्रसिद्ध कवित्री एवं लेखिका महादेवी वर्मा का जन्म वर्ष 1907 ईस्वी में उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद शहर में हुआ था। और इनके पिता का नाम गोविंद सहाय वर्मा था, जो एक कॉलेज के प्रधानाचार्य थे, तथा इनके माता का नाम श्रीमती हेमरानी थी। इनकी प्रारंभिक शिक्षा प्रयाग में हुई थी। इनका जीवन में काफ़ी संघर्षमय रहा। जीवन में ना, इनका मतलब जीवन जो था वो काफ़ी संघर्षमय रहा। मैंने जितना बताया था कि जितने भी लेखक लेखिका कवित्री हैं सबका जीवन में संघर्षमय रहता है, तभी वो कुछ कर पाते हैं। एंड और बता दूं मैं कि ये उत्तर प्रदेश का है, यूपी का, क्लियर। जिसे बिहार के जो हैं और जो अदर स्टेट के हैं उनके लिए अलग-अलग से रहेगा, और ये यूपी के लिए है। अगर आपके स्टेट में है तो आपके लिए भी ये है, क्योंकि इंपॉर्टेंट, अगर आपके बुक में है तो ये इंपॉर्टेंट है, ये समझ लेना, क्लियर। तो क्या है, इनके पिता का नाम गोविंद साहेब वर्मा था, जो एक कॉलेज के प्रधानाचार्य थे। इनके पिता जो है कॉलेज के क्या थे, प्रधानाचार्य, समझते हो प्रधानाचार्य ना, ठीक है, समझते हो। तथा इनके माता का नाम श्रीमती हेमरानी थी और इनकी प्रारंभिक शिक्षा प्रयाग में हुई थी। कहाँ पर हुआ था? प्रयाग। प्रयाग समझते हो ना, इलाहाबाद को कहा जाता है, इलाहाबाद यानी प्रयाग ना। और इनका जीवन में काफ़ी संघर्षमय रहा। इनकी रचनाएं पूरे भारत में प्रसिद्ध हैं। इस महान कवित्री लेखिका की मृत्यु उन्नीस सौ सत्तासी में हो गया। इनका महान, इस महान कवित्री लेखिका की मृत्यु कब हुआ था? उन्नीस सौ सत्तासी में हो गया। और इनकी जो रचनाएं हैं देख लीजिए, नीरजा, रश्मि, दीपशिखा, निहार, इनकी कुछ मुख्य रचनाएं हैं और रचनाएं बट इतना ही मैंने लिया है। तो इस वीडियो में आपको बहुत ज़्यादा सीखने को मिला और इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए इतना ही बड़ा है, अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहिए इतने का ले सकते हैं और इसका भी लेना चाहे तो ले सकते हैं, तो ले लीजिए इसका भी अगर लेना चाहे तो। बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताइएगा। शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करिए यार, कंजूसी मत करो, सब्सक्राइब करके जाओ। मेहनत करता हूँ आपके लिए, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।